अस्सलाम वालेकुम। स्टार्ट करते हैं New Oxford Modern English Book 2 page 34 पर Unit 5 TheMulla'sSon. इस कहानी को पढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बताती हूँ कि पुराने वक्तों में बादशाहों को खुश करने के लिए दरबारों में कॉमेडियंस, चीयरफुल जॉली मैन रखे जाते थे। जैसे आजकल टीवी पर कॉमेडी शोज़ में कॉमेडियंस हंसाते हैं और बरजस्ता फौरी जवाब देकर दूसरे बंदे को लाजवाब कर देते हैं। तो इसी तरह का एक फ़नी मैन था मुल्ला दो प्याज़ा। इस स्टोरी में वो बादशाह के दरबार में बादशाह को हंसाता था और वो हर सवाल का फौरी जवाब देता, बग़ैर हैरान बग़ैर परेशान हुए। लेकिन ऐसे ज़हीन और दूसरों को लाजवाब कर देने वाले बंदे को उसका अपना बेटा स्पीचलेस कर देता है। कैसे? तो आइए पढ़ते हैं इस फ़नी स्टोरी में, जानते हैं पहले meanings. बिहेव सलूक करना, पेश आना, कोर्ट अदालत दरबार, डिसाइडेड फैसला करना, डायरेक्शंस सिमतें, फेमस मशहूर, शॉक्ड सदमा पहुंचना, धचका लगना, स्पीचलेस लाजवाब रह जाना, खामोश रह जाना या कुंग हो जाना, ट्रबल्स परेशानियां। Over 400 years ago, there lived a king called Akbar. 400 साल से ज़्यादा अरसा पहले अकबर नामी एक बादशाह था। He was such a great king that he was called an emperor. वो इतना बड़ा बादशाह था कि शहंशाह कहलाता था। एम्परर मीन शहंशाह। Akbar lived in a huge palace in Delhi. Akbar Delhi में एक बहुत बड़े महल में रहता था। At Akbar's court there were many famous people. Akbar के दरबार में बहुत से मशहूर लोग थे। There were artists and musicians. उनमें फनकार और मौसीकार थे। डांसर्स एंड पोइट्स, रक्कास और शोरा, and clever scientists and writers too, और ज़हीन साइंसदान और लिखारी भी थे। There was also a very funny man there called Mulla Do Pyaza. वहाँ एक बहुत मज़ाहिया शख्स भी था जो मुल्ला दो प्याज़ा कहलाता।
The Mullah made the emperor laugh. मुल्ला शहंशाह को हंसाता। When the emperor was sad, he called for the Mullah. जब कभी शहंशाह उदास होता वो मुल्ला को बुलवाता। Where is my friend Do Pyaza? Bring him to me now. दो प्याजा कहाँ है? उसे मेरे पास अभी लाओ। The servants in the court went off in all directions. दरबार के मुलाजमीन हर तरफ चले जाते। Soon Mullah Do Pyaza was brought before the emperor. जल्द ही मुल्ला दो प्याजा को शहंशाह के सामने लाया जाता। And very soon the emperor forgot all his troubles. और जल्द ही बादशाह अपनी तमाम तकलीफ़ें भूल जाता। He rolled about with laughter. वो हंसी से लोटपोट हो जाता। Mullah Do Pyaza really was a very funny man. मुल्ला दो प्याजा हकीकत में एक बहुत मज़ाहिया शख्स था। Nothing surprised him. ना तो कोई चीज़ उसे हैरान करती। And nothing shocked him. और ना ही उसे परेशान करती। He always had something to say. उसके पास हमेशा कहने के लिए कुछ ना कुछ होता। He had a quick answer for any question. उसके पास हर सवाल का फौरी जवाब होता। One morning Mullah said goodbye to his wife and son. एक सुबह मुल्ला ने अपनी बीवी और बेटे को खुदा हाफिज कहा। And went off to the court as usual. और मामूल के मुताबिक दरबार के लिए रवाना हुआ। His son Rafiq, who was six years old, began to behave very badly. उसका बेटा रफ़ीक जो छः बरस का था बदतमीज़ी करने लगा। His mother, the Mullah's wife, was very angry with him. You bad boy, she shouted. उसकी माँ मुल्ला की बीवी उससे बहुत नाराज़ हुई। तुम बुरे लड़के, वो चिल्लाई। And chased him out of the kitchen. और बावर्ची खाने से निकाल दिया। The frightened little boy ran to his room and hid under the bed. खौफजदा लड़का अपने कमरे की तरफ भागा और पलंग के नीचे छुप गया। His mother decided to leave him there. उसकी माँ ने उसे वहीं छोड़ने का फैसला किया। Rafiq stayed under the bed all day. रफ़ीक सारा दिन पलंग के नीचे रहा।
Rafiq behaved very badly today, the mullah's wife said when the mullah returned in the evening. रफ़ीक ने आज बहुत बदतमीज़ी की। उस शाम जब मुल्ला घर वापस आया तो उसकी बीवी ने कहा, I chased him and he is hiding under his bed. मैंने उसका पीछा किया और वो अपने पलंग के नीचे छुपा हुआ है। I am worried about him now. अब मुझे उसकी फ़िक्र हो रही है। But he won't listen to me. मगर वो मेरी बात नहीं सुनेगा। You go to him. तुम उसके पास जाओ। Talk to him sweetly. उससे प्यार से बात करो। And ask him to come and have his dinner. और उसे कहो कि आए और रात का खाना खा ले। Mullah Do Piazza went to Rafiq's room immediately. मुल्ला दो प्याजा फ़ौरन रफ़ीक के कमरे में गया। He peeped under the bed. उसने पलंग के नीचे झांका। Yes, there he was resting peacefully against the wall. हाँ, वो वहाँ मौजूद था, दीवार के साथ लगा सुकून से आराम कर रहा था। The mullah did not want to frighten Rafiq. मुल्ला रफ़ीक को डराना नहीं चाहता था। He lay on the floor and put his head right under the bed. वो फर्श पर लेट गया और अपना सर पलंग के नीचे किया। The little boy smiled brightly. लड़का शोखी से मुस्कुराया। Hello father, he said, have you been punished too? Hello अब्बू, उसने कहा, क्या आपको भी सज़ा दी गई है? Never mind, कोई बात नहीं। There is plenty of room under here for both of us. यहाँ नीचे हम दोनों के लिए काफ़ी जगह है। Crawl right in and make yourself comfortable. रेंग कर अंदर आ जाएं और आराम करें। For the first time in his life, Mullah Do Piazza found himself speechless. ज़िंदगी में पहली बार मुल्ला ने ख़ुद को स्पीचलेस यानी लाजवाब पाया, गुंग पाया। He crawled under the bed and joined his son. वो रेंग के पलंग के नीचे घुसा और अपने बेटे से जा मिला। तो ये थी एक बहुत ही मज़ेदार स्टोरी। तो आप नेक्स्ट इसकी जो एक्सरसाइज है उसकी वीडियो हासिल करने के लिए मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन पर प्रेस कर लीजिए। Thank you, अल्लाह हाफिज़।